एक्टर रिशी कपूर को लगाई कड़ी फटकार जी हां अक्सर्थ सोशल मीडिया पर अपने ट्वीट के जरिये रिशी कपूर लोगों को खरी खोटी सुनाते रहते हैं और फिर उन्होंने कुछ ऐसा ही किया लेकिन उसके बाद एक कॉमेडियन अधीती मिद्दल ने उन्हें ट्वीटर पर जम करकोसा और कड़ी फटकार लगाई है दरसल रिशी कपूर के एक फैंस ने फिल्म संजू के ट्रेलर की आलोचना कर दी फैंने संजू ट्रेलर पर अपनी राय दी और लिखा कि फिल्म संजू संजेदत की पबलिक इमेज को साफ करने का असपस्ट प्रयास है एक अपराधी हमेशा अपराधी ही होता है वो अभी शेहर में बम गिराने में शामिल था राजू हिरानी पूराना घोटाला है लेकिन इस पर रिशी कपूर काफी भड़क गये और उन्होंने यूजर को काफी अब्यूज किया गंदे गंदे मैसेज भेजे और काफी गालियां दी वो भी ऐसी जिसे हम आपको सुना भी नहीं सकते रिशी कपूर ने यूजर से ये भी कहा कि तुम सीनिमा के बारे में जानते ही क्या हो हम इंटर्टेन्मेंट बिजनस में किसी की इमेज रिपेर करने के लिए नहीं हैं तुम जैसे लोग फिल्म देखने के लिए डिजॉर भी नहीं करते रिशी कपूर के इस भी हैवियर पर कॉमेडियन अदिती मित्तल ने कहा रिशी कपूर लगतार लोगों को ओनलाइन अभ्यूस कर रहे हैं और हर न्यूस चैनल और एंटर्टेन्मेंट पूर्टल उनकी फिल्मों को कवर करने और उनकी इंटर्व्यूस में मश्गूल है जैसे कि ये सब सामान्य बात हो अदिती ने इसके बाद कहा कि कोई रिशी कपूर से उनके इस तरह के बिहवियर पर सवाल क्यों नहीं उठा था अदिती ने लिखा वाइल प्रमोटिंग इस वन जिरो टू नॉट आउट फिल्म बिद मास्टर क्रीपर सबच्चन not one outlet had the guts to ask him about if he is okay with embarrassing himself in DMs on Twitter cause apparently this is the kind of behavior expected from these heroes इंडिया is sick with hate and misogamy जी हाँ आखिर उनसे इस मसले पर कोई सवाल क्यों नहीं करता क्योंकि वो रिशी कपूर है खैर वैसे अभी कुछी समय पहले रिशी कपूर सोनम कपूर के पाटी में सोहेल खान की वाइफ को खरी खोटी सुनाने को लेकर खवरों में थे वो पाटी में सल्मान खान पर इसलिए गुस्ता हो गए क्योंकि उन्होंने उनका ठीक से अभी वातन नहीं किया था बाद में नीतू कपूर की माफी मांगने के भी खवर आई प्लीज गिव और आप्पीरियन इन कॉमें सेक्शन बिलो और सब्सक्राइब तो यह चैनल